गुड मॉर्निंग वेलकम टू माई चैनल मैं सजारन सरी आज कई दिनों के बाद मैं आप लोग सामने एक वीडियो बनाने वाला हूं बना रहा हूं जो कि गाउं आने के बाद वाके में बिल्कुल ही कई वजे से इस तरीके से नहीं हो पा रहा है जैसे गाउं शेहर में होता सर मेरा प्रस्ण है क्या करते हैं हम मेंबर जोईन कराते हैं मेंबर एक साल तक कोई डियक्षन उत्पादन नहीं खरीता है उसका मेंबर कोड बंद होता है पहला प्रस्ण ही है ठीक है पहले मैं इसी का जवाब देता हूं आपको बहुत आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मेरे को इस लाइक समझा और जितने भी डियक्षन के यूटूब चैनल हैं जो डियक्षन के मेंबर लीडर बताते हैं हर कोई सब का एक ही काम होता है कि सही जानकारी आप तक पहुंचाएं और सब कोई अपने अपनी टीम बनाएं और पैसे कमाएं सब को देश एक ही हो परेट और वेल्ड तो इसका भी मकसद यही है कि हम ज़्यादा लोग जोड़ें और हम क्या करें परसे कमाएं तो इसका परशन के यही है कि अगर आप डियक्षन वी जो आइं कराते हैं और एक साथ प्रोड़ेक्ट नहीं खरीते हैं तो उसका आईडी खतम हो जाता बंद ह याता है क्या तो देखे आइडी तो जूंके तू रहता है बंद नहीं होता हाँ एक चीज यह है कि एकस्पाइर जरूर हो जाता है मतलब यह लिखा जाता है मिसाल कर पर आपके टीम में पांसो शेसो हजार है और हर मेंबर हर डिस्ट्रिबूडर पूरे साल समान जब नहीं खरीता है तो उसके आइडी के यह लिखा जाता है इसलिए वह होता है और कुछ लोगों का होता है जैसे दो मेना तीन मेना खरीता है तो इसमें एक अलग निशान होता है है ना गोल जाने वाला होता है बनाब यह लिखा होगा साथ साथ ऑप यह लिखा होता है जो कटी वाला और एक टीसा जो होता है वह लाल प passionate तो आइडी आपका खतम नहीं होता है बल्कि आपका एक्सपायर हो जाता है मगर जब 1000 पीवी आप लेंगे इसका आगे का सवाल है अगर बंद होता है तो दोबारा चालू करने के लिए क्या करना होगा तो सब पहले नमद में बंद नहीं होता आइडी बंद होने का मतलब आपकी टीम में जो काम कर रहे हैं उसका कुछ भी आपको लाब नहीं मिलता लाब नहीं मिलता इसलिए उसको गते बंद हो गया यहां बंद ही होता ही नहीं कभी डियक्शन की आइडी कभी बंद नहीं होता आगे चलके भविश्य में हो सकता है जितने भी एक्सपायरी वाला है पांच साल दस साल एक्सपायर कर गया है अगर कंपनी चाहे तो उसको निकाल सकता है आहिसार निकाल देंगे तो काफी प्रणला सकते हैं किसका तो बन चुका है इसका मेरे निचे टार टीन इस्टार एजन क्वालिफाई हो तो मिसाल गदर गदर पर अगर वह तीन अगर रूंद उसका बैस्तष में और प्राब्लम आए है तो मेरा कहने के मतलब यह कि प्रवाद करता है एक्टिव हो जाता है चालू ने एक्टिव चालू तो रहता ही है फुरा करी कियो गोटी आप फिकर हो जाए जरा जैसे कि हमारी ये पिक्चर आप देख रहे हैं अब दूना आला खेत का है तो गौण द्याद में खेती होता है यहां हम